तो डियर स्टूडेंट, आज की यह video B A B S C B com के सिक्स सेमेस्टर वाले स्टूडेंट के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाली, जिनको को करिकुलर यानी कि अनिवार्य प्रश्न पत्र की परीक्षा देनी है, जिसका नाम है communication skill and personality development. आपको हर सेमेस्टर में एक को करिकुलर सब्जेक्ट की परीक्षा देनी ही देनी होती है, जैसा कि आपने हर सेमेस्टर में आप देते ही आए, वैसे इसमें भी देना पड़ेगा। और इसमें को करिकुलर सब्जेक्ट का नाम है communication skill and personality development, और ये B B S C B com के सिक्स सेमेस्टर वाले स्टूडेंट के लिए कंपलसरी सब्जेक्ट होता है। तो इससे जुड़े क्वेश्चन आंसर क्यों हम पढ़ते हैं और आते हैं मेन क्वेश्चन पे। और इस वीडियो हम आपको most important question and answer तो बताएंगे ही बताएंगे, साथ साथ में बहुत ही ज़बरदस्त ट्रिक भी बताएंगे और टिप्स भी बताएंगे, टिप्स टिप्स कि आप कम तैयारी करके भी आप इस सब्जेक्ट में अच्छे खासे नंबर कैसे ला सकते हैं, तो वो पूरी जानकारी आपको मिलेगी इस वीडियो के अंतर्गत। तो वीडियो को पूरा जरूर देखते रहेगा। यदि आप वाकई में परीक्षा में पास होना चाह रहे हैं, अगर नहीं होना चाह रहे हैं तो बाकी आपकी इच्छा, आप जा सकते हैं। वेलकम है आप सभी का, आइए तो, अदरवाइज <laughs> अगर जा रहे हैं तब भी आप लोगों का ही वेलकम ही है, ठीक है। चलिए आते हैं पहले क्वेश्चन पे। ब्रिलियंट स्टूडेंट हमारे सब जानते हैं, ये आपका अपना ही चैनल success2u। तो पहला क्वेश्चन कि व्यक्तित्व का तात्पर्य क्या? व्यक्तित्व को इंग्लिश में बोलते हैं क्या? पर्सनालिटी, ठीक है। तो पर्सनालिटी का तात्पर्य क्या होता है, तो चलिए जानते हैं इसके बारे में। बहुत ही प्रमुख प्रश्न है, आप लोगों को मालूम है तो जरूर कमेंट सेक्शन में अपनी राय जरूर दिया करिए, ताकि आप लोगों का जो नॉलेज है वो इंप्रूवमेंट हो, ठीक है। तो व्यक्तित्व का मतलब होता है आपके रंग रूप से, कद व लंबाई से, शारीरिक जो संरचना आपका स्ट्रक्चर है उससे। तो कुल मिला के जो पर्सनालिटी होती है उसमें यही सब देखा जाता है कि आपकी हाइट कितनी कम है, ज़्यादा है, रंग कैसा है, रूप कैसा है, शारीरिक संरचना कैसा है। तो इसलिए व्यक्तित्व का तात्पर्य होता है उपरोक्त में से सभी, क्योंकि ये सभी का मतलब होता है व्यक्तित्व से, ठीक है। इसलिए सही जवाब डी नंबर होगा, क्योंकि ये सब चीज़ें पर्सनालिटी के अंतर्गत आती हैं। अगला है कि पर्सनालिटी शब्द की उत्पत्ति किस भाषा से हुई है। आपने पर्सनालिटी तो नाम सुना होगा, जैसे बोलते हैं कि आ, उस स्टूडेंट की या फिर उस व्यक्ति की तो पर्सनालिटी बहुत ही खराब थी, वो अच्छा नहीं पेश आया। तो वही शब्द है पर्सनालिटी शब्द की जो शुरुआत है या फिर इसकी उत्पत्ति है वो कौन से शब्द से हुई है, कौन सी भाषा से हुई है, कौन सी लैंग्वेज से हुई है, वो आपको बताना है। तो आज आप जान लीजिए इसकी जो उत्पत्ति हुई है वो यूनानी भाषा से हुई है। कौन सी भाषा से हुई है? यूनानी भाषा से हुई है, ठीक है, याद रखेंगे। आ नंबर सही जवाब होगा, बहुत ही प्रमुख प्रश्न है, परीक्षा में आने की पूरी उम्मीद है। अगला कि व्यक्तित्व व्यक्ति के संगठित व्यवहार का संपूर्ण संपूर्ण चित्र होता है, या किसकी परिभाषा है, कौन से विद्वान की? तो ये जो परिभाषा है प्रमुख विद्वान डेसिल की है। सही जवाब इसका हो जाएगा सी नंबर। अगला क्वेश्चन भैया प्रस्तुत है कि गैरिसन ने व्यक्तित्व के कितने पहलू बताए हैं? तो गैरिसन ने, जो कि प्रमुख विद्वान हैं, इन्होंने पर्सनालिटी के पहलू बताए हैं कुछ, और वो पहलू बताए हैं, सही जवाब इसका हो जाएगा सामाजिक पहलू बताया है, क्रियात्मक पहलू बताया है, कारण संबंधित पहलू बताया है। किसने? गैरिसन विद्वान ने। इसीलिए इसका सही जवाब हो जाएगा उपर्युक्त में से सभी या फिर में से सभी। देखते रहेंगे वीडियो तो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगी, अच्छे काफ़ी नंबर लेकर आएंगे। और आपको मैं जो ट्रिक बताने वाला हूँ उससे लाखों स्टूडेंट लाखों स्टूडेंट को मैंने पास कराया है और आप भी पास हो सकते हैं अगर वो आप ट्रिक जानेंगे। अभी मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। पहले वीडियो में देख लीजिए कौन कौन से क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है।
अगला क्वेश्चन है कि व्यक्तित्व यानी कि पर्सनालिटी मनुष्य की किन बातों का संगठन है? तो वो आदतों का है, दृष्टिकोण का भी है, विशेषताओं का भी है। तो यानी इन सभी चीज़ों का व्यक्तित्व जो है मनुष्य की बातों का जो संगठन है इन सभी चीज़ों से है, दृष्टिकोण से, आदतों से, इसलिए इसका सही जवाब हो जाएगा द नंबर उपयुक्त में से सभी। अगला है कि व्यक्तित्व का विकास किन संयुक्त कार्यों द्वारा होता है? तो जो व्यक्तित्व है यानी कि पर्सनालिटी, इसका जो विकास है किन संयुक्त कार्यों के द्वारा होता है? तो ध्यान से सुन लीजिए, जीव शास्त्रीय कार्यों से होता है, सामाजिक कार्यों से होता है, सांस्कृतिक कार्यों से होता है। तो इन सभी कार्यों से व्यक्तित्व का विकास होता है, इसलिए इसका सही जवाब हो जाएगा, सही जवाब हो जाएगा उपरोक्त में से सभी कार्यों से होता है। ठीक है, अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि व्यक्तित्व मानव की सब शक्तियों व गुणों का संगठन व एकीकरण है, ये कथन कौन से विद्वान ने प्रस्तुत किया है या प्रतिपादित किया है? तो सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर आप भाटिया। भाटिया प्रमुख विद्वान हैं, इन्होंने ही ये कथन प्रस्तुत किया है, इसलिए सही जवाब आ होगा। अगला कि व्यवहार के स्वरूपों में अंग्रेजी भाषा में कितने ठीक है, विशेषणों का प्रयोग किया जाता है? तो जितने विशेषणों का प्रयोग किया जाता है उनकी जो संख्या जान लीजिए, अट्ठारह हजार विशेषणों का प्रयोग किया जाता है। सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर आ। ध्यान रखेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। ठीक है, तो अगला प्रश्न है कि परसोना शब्द का सही अर्थ क्या है? तो परसोना शब्द का अर्थ क्या होता है? खिलौना होता है, लकड़ी होता है, मुखौटा होता है, फिर इनमें से कोई नहीं। तो आपकी जानकारी के बता दें, परसोना शब्द का मतलब होता है मुखौटा। आप लोग इसके बारे में गूगल करेंगे तो खुद ही आप लोग प्रूफ के साथ जान जाएंगे। ठीक है, अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से किसने शारीरिक संरचना यानी कि फिजिकल स्ट्रक्चर के आधार पर व्यक्तित्व के प्रकार को बताए हैं? उस प्रमुख विद्वान का नाम है, जान लीजिए, उस प्रमुख विद्वान का नाम है सेल्डन। सेल्डन नाम है, इन्होंने ही शारीरिक संरचना के आधार पर व्यक्तित्व के प्रकारों को बताया है सेल्डन ने। सही जवाब सी होगा। अगला प्रश्न है कि निम्न में से किसने व्यक्तित्व को अंतर्मुखी तथा बाहिर्मुखी प्रकारों में बांटा है? तो उस प्रमुख विद्वान का नाम है, ध्यान से सुन लीजिए, कार्ल जुंग। कार्ल जुंग नाम है, जिन्होंने अंतर्मुखी तथा बाहिर्मुखी प्रकारों में बांटा है व्यक्तित्व को। सही जवाब डी होगा। अगला है कि निम्न में से दार्शनिक, वैज्ञानिक, गणितज्ञ आदि में से किस प्रकार का व्यक्तित्व पाया जाता है? मतलब कि दार्शनिक वैज्ञानिक लोग होते हैं, इन लोगों में किस प्रकार की पर्सनालिटी या फिर व्यक्तित्व पाया जाता है आपको बताना है। तो सही जवाब इसका हो जाएगा, बहुत ही प्रमुख प्रश्न है, जान लीजिए इसका सही जवाब हो जाएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, अगर आपको मालूम है तो जरूर अपनी राय जरूर कमेंट में दिया करिए। ठीक है, सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर आ, यानी कि अंतर्मुखी। ठीक है, अंतर्मुखी आ नंबर सही जवाब होगा। अगला है कि निम्न में से अंतर्मुखी व्यक्तित्व की विशेषताएं बताइए। तो अंतर्मुखी व्यक्तित्व यानी कि अंतर्मुखी जो पर्सनालिटी होती है इसकी विशेषता क्वालिटी जो है वो है कि संदेही, एकांत प्रिय रहने वाले, ठीक है, इन्हों को अंतर्मुखी व्यक्तित्व वाले व्यक्ति बोला जाता है। ठीक है, अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि निम्न में से गोलाकार व्यक्तित्व, गोलाकार व्यक्तित्व की विशेषता नहीं है कौन सी? तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा ध्यान रखेंगे, ठीक है, बहुत ही प्रमुख प्रश्न है आपके एग्जाम के लिए, याद रखेंगे, आप लोगों के काम आएगा प्रश्न। ठीक है, सही जवाब डी हो जाएगा, सामाजिक प्रवृत्ति के व्यक्ति।
अगला प्रश्न प्रस्तुत है समस्त आप लोगों के कि क्रिस्मर के एथलेटिक प्रकार से व्यक्तित्व से मिलता जुलता व्यक्तित्व का प्रकार कौन सा है? ठीक है, तो मिलता जुलता व्यक्तित्व का जो प्रकार है इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए आयताकार, ए नंबर सही जवाब होगा। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि बाल संप्रत्यय परीक्षण किसने किया है? तो बाल संप्रत्यय परीक्षण जिस विद्वान ने किया है उसका नाम है लियोपोल्ड, ठीक है, लियोपोल्ड बेलोक, इन्होंने ही किया है संप्रत्यय का परीक्षण, ए नंबर सही जवाब। अगला कि रक्षा तंत्र का उपयोग दो व्यक्तित्व के संरचनाओं में से किस मानसिक संघर्ष को संभालने के लिए किया जाता है? तो जिसके लिए किया जाता है वो है, ध्यान रखेंगे, इदम और परा अहम संभालने के लिए किया जाता है, ए नंबर सही जवाब होगा। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि फ्रायड में कौन सी मूल प्रवृत्ति पर अधिक जोर दिया है? तो फ्रायड प्रमुख विद्वान ने जिन्होंने मूल प्रवृत्ति पर अधिक जोर दिया है वो कौन सा है? सही जवाब इसका हो जाएगा, ध्यान रखेंगे, बहुत ही प्रमुख प्रश्न है एग्जाम के लिए आप लोगों के। तो बताइए कमेंट सेक्शन में सही उत्तर मालूम है तो सही जवाब सी होगा इसका, काम प्रवृत्ति, ठीक है, काम प्रवृत्ति पर अधिक जोर दिया, सी नंबर सही जवाब होगा। अगला है कि व्यक्तित्व का कार्यपालक क्या, क्या, क्या कहलाता है? तो व्यक्तित्व का कार्यपालक जो है कहलाता है अहम, सही जवाब इसका डी बी नंबर होगा। अगला है कि नैतिकता के सिद्धांत पर काम करता है कौन? तो नैतिकता के सिद्धांत पर जो काम करता है वो करता है परा अहम, सही जवाब सी होगा। अगला कि बच्चे का विकासशील व्यक्तित्व किसके द्वारा प्रभावित होता है? तो बच्चों का जो विकासशील व्यक्तित्व होता है, उनका पर्सनालिटी होती है, जो कोई विकास हो रही है वो इम्पैक्ट डालता है, ठीक है, किसके द्वारा वो इम्पैक्ट डालता डाला जाता है? ग्रंथियों, परिवारों और विद्यालयों में प्राप्त अनुभवों द्वारा। इसका जो सही जवाब हो जाएगा दोस्तों ये हो जाएगा डी नंबर, ध्यान रखेंगे मेरे डियर स्टूडेंट, मेरे प्यारे प्यारे स्टूडेंट ध्यान रखेंगे, बहुत ही प्रमुख प्रश्न है। अगला है कि छात्रों को मानसिक रूप से स्वस्थ बने रहने के लिए विद्यालय प्रशासन को कौन सा तरीका अपनाना चाहिए कि हमारे जो बच्चे पढ़ने गए हैं या फिर बच्चे जो हमारे यहाँ पढ़ने आए हैं उनका जो स्वस्थ है यानी कि उनकी जो हेल्थ है किस तरह एक अच्छी एक नियम कानून एक परफेक्ट बना रहे, इसके लिए प्रशासन कौन सा तरीका, जो तरीका है, जो रूल्स है उनको अपनाना चाहिए। तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा, आज जान लीजिए, अभी आप तो नहीं मालूम हो रहा होगा तो आज ये जान लीजिए, इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, नियमित स्वास्थ्य परीक्षण, यानी कि समय समय पर जो बच्चे होते हैं उनके हेल्थ का परीक्षण कराना। अगर किसी भी बच्चे में कोई भी संकेत दिख रहा है किसी भी बीमारी का या फिर किसी भी चीज़ का, तो उसका नियमित रूप से समय रहते उसका स्वास्थ्य परीक्षण होना चाहिए। सही जवाब डी होगा। अगला है कि व्यक्तित्व के टी ए टी प्रासंगिक अंत अंत ठीक है अंतर्बोध परीक्षण परीक्षण में कार्ड की संख्या कितनी होती है?
तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, तीस होती है। अगला प्रश्न है कि व्यक्तित्व मापन की किस विधि में समाज के व्यक्तित्व सॉरी व्यक्तित्व मापन की किस विधि में समाज के व्यक्तियों से जानकारी लेकर निष्कर्ष निकाला जाता है? तो निरीक्षण विधि द्वारा, साक्षात्कार विधि द्वारा, समा, ठीक है, समाजमिति विधि द्वारा, कागज़ पेंसिल विधि द्वारा। तो फ़िलहाल इसका जो सही जवाब हो जाएगा मेरे दोस्तों, सही जवाब हो जाएगा समाजमिति विधि द्वारा होता है। अगला है कि सिंगमंड, सिगमंड फ्रायड ने, जो कि प्रमुख विद्वान हैं, इन्होंने व्यक्तित्व के कितने अंग बताए हैं दोस्तों? तो इन्होंने बताए हैं तीन अंग बताए हैं। बी नंबर सही इसका जवाब होता है। ध्यान रखेंगे, प्रमुख प्रश्न है एग्ज़ाम के लिए, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। अगला है कि निम्न में से व्यक्तित्व पर किसका प्रभाव पड़ता है? तो इन ऑप्शनों में से जो व्यक्तित्व यानी पर्सनालिटी पर प्रभाव पड़ता है वो है वंशानुक्रम और वातावरण, इन दोनों पर प्रभाव पड़ता है, इसलिए सही जवाब सी होगा। अगला है कि स्प्रिंग, ठीक है, स्प्रेंगर ने व्यक्तित्व को किस आधार पर बांटा है? तो इन्होंने जिस आधार पर बांटा है वो है समाजशास्त्रीय आधार। आ नंबर सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है कि अमान, ठीक है, अमानवीय व्यवहार से युक्त व्यक्तित्व पर्सनालिटी क्या होती है या फिर क्या होता है? तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, वो हो जाएगा तमसी। ठीक है, अगला है कि सृजनशील बालक का व्यक्तित्व कैसा होता है? जो सृजनशील बालक होते हैं, स्टूडेंट होते हैं, उनकी जो पर्सनालिटी है वो कैसी होती है आपको बताना। तो उनकी पर्सनालिटी होती है बाह्य मुख, ठीक है, बाहरमुखी होती है, बाहरमुखी होती है, बी नंबर सही हो जाएगा। अगला है कि वाक्य पूर्ति निरीक्षण का निर्माण किया है कौन से विद्वान ने? तो वाक्य पूर्ति निरीक्षण का जो निर्माण किया है उसका नाम है पाइन वा पाइन वा टेंडलर ने किया है। सही जवाब डी होगा। अगला है कि सोरसा स्याही धब्बा परीक्षण में कुल कार्डों की संख्या कितनी है? तो इसमें कार्डों की जो संख्या है आपको बताना है। चलिए सही जवाब इसका हो जाएगा ए नंबर दस है, ए नंबर सही जवाब। अगला है कि निम्न में से व्यक्तिनिष्ठ विधि कौन सी है? तो व्यक्तिनिष्ठ जो विधि है वो है व्यक्ति इतिहास विधि। सही जवाब इसका हो जाएगा ए नंबर। अगला है कि कैटल ने कितने सील गुणों की चर्चा की है? तो कैटल जो कि प्रमुख विद्वान है, इन्होंने जितने सील गुणों की चर्चा की है उनकी जो संख्या है वो सोलह है। सी नंबर सही जवाब होगा। अगला कि व्यक्तित्व का अंतःमुखरता बाह्यमुखरता के रूप में वर्गीकरण किसने प्रस्तुत किया है, कौन से विद्वान ने प्रस्तुत किया, उसका नाम बताना है। ठीक है, तो जिन्होंने प्रस्तुत किया है उस प्रमुख विद्वान का नाम है आइजेक। सही जवाब डी होगा। अगला कि निम्न में से कौन सा व्यक्तित्व का जैविक निर्धारक है? तो इनमें से जो पर्सनालिटी का जो जैविक निर्धारक है वो है आनवा, ठीक है, आनुवांशिक प्रभाव, इसलिए इसका जो सही जवाब हो जाता है दोस्तों वो हो जाता है ऑप्शन नंबर ए। प्रमुख प्रश्न है, ध्यान रखेंगे, एग्जाम में कई बार रिपीटेड है। ओके, अगला है कि साक्षात्कार हेतु किस प्रकार के वस्त्र पहनने चाहिए? तो साक्षात्कार हेतु जिस प्रकार के पोशाक यानी कि कपड़े पहनने चाहिए वो आपको बताना है। तो ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है आपके एग्जाम के लिए। इसका जो सही जवाब हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ऋतु अनुकूल, डी नंबर सही जवाब मतलब जवाब होगा, ऋतु अनुकूल वस्त्र पहनने चाहिए। अगला कि वस्त्र मुख्य रूप से किन बातों पर निर्भर करते हैं? तो जो वस्त्र होते हैं, जो आपके कपड़े होते हैं, वो निर्भर करते हैं उम्मीदवार किस सामाजिक स्तर से संबंधित है और समय, मौसम और साक्षात्कार का स्थान, उम्मीदवार किस सामाजिक स्तर से संबंधित है, किस क्षेत्र का निवासी है। तो पोशाक बहुत जो कपड़े पहनते हैं वो अलग अलग कपड़े आपकी अलग अलग चीज़ों को इंडिकेट करते हैं। जैसे कि आप लोग अगर वाइट पैजामा और वाइट अगर आप लोग कुर्ता पहनेंगे तो लोग कहेंगे ज़्यादातर कि पॉलिटिक्स का है, ठीक है। या फिर कोई कहेगा कि हाँ कहीं पर ये पार्टी फार्टी में जा रहा है, तो ज़्यादा पॉलिटिक्स को इंडिकेट करेंगे लोग। अगर आप कहीं अगर सूट बूट पहन के जा रहे हैं तो कोई कहेगा भैया ये मैरिज मतलब कि कहीं वेडिंग है या फिर कहीं पार्टी वहाँ पर जा रहे हैं। अगर आप ऐसे ही <laughs> चड्ढा बनियान पहनेंगे तो आप लगेंगे कि हाँ भैया घर में घूमने वाला व्यक्ति है। तो इस तरह अलग अलग कपड़ों से अलग अलग लोगों की पहचान की जाती है कि उस समय वो किस रूप में है या फिर वो क्या करने जा रहा है या फिर किस माहौल में है। तो इन सब चीज़ों के बारे में जानकारी मिलती है। अगला कि किस स्थिति में अपने ऊपर नियंत्रण रखना चाहिए, तो जिस स्थिति में नियंत्रण रखना चाहिए वो है प्रतिपत, ठीक है, प्रतिप्रच्छा और जिराह, ये दोनों चीज़ें हैं जो आपके ऊपर इनका नियंत्रण रखना चाहिए, ठीक है, इन दोनों चीज़ों का। इसलिए सही जवाब डी हो, सी नंबर होगा, उपयुक्त में से दोनों सी नंबर सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है कि मनुष्य के व्यवहार के आकलन का आधुनिक दृष्टिकोण किन बातों पर बल देता है? तो जिन बातों पर बल देता है वो है आपका वैज्ञानिकता पर भी देता है और वस्तुनिष्ठता पर देता है, इसलिए सही जवाब सी होगा। अगला कि आत्मावलोकन प्रक्रिया कितने चरण होते हैं? तो आत्मावलोकन प्रक्रिया के जो चरण होते हैं ध्यान रखेंगे, बहुत ही प्रमुख प्रश्न है, चरण होते हैं चार, बी नंबर सही जवाब होगा। अगला है कि आत्मावलोकन प्रक्रिया को मस्तिष्क द्वारा अपने स्वयं की क्रियाओं का निरीक्षण किस विद्वान ने दिया है या फिर किस विद्वान ने कहा है? तो उस प्रमुख विद्वान का नाम ध्यान से सुन लीजिएगा, उस प्रमुख विद्वान का नाम है लॉक, ए नंबर सही जवाब होता है। अगला है कि अच्छा अवलोकन किस प्रकार का होना चाहिए? तो अच्छा जो अवलोकन है वो निश्चित होना चाहिए, विषयपूर्ण व आयोजित होना चाहिए, विश्वसनीयता और गुणात्मक, ठीक है, गुणात्मक के लिए होना चाहिए, इसलिए सही जवाब इसका हो जाएगा डी नंबर। अगला है कि मनुष्य एक सामाजिक प्राणी, एक कथन कौन से विद्वान का है? तो मनुष्य एक सामाजिक प्राणी, ये कथन प्रमुख विद्वान अरस्तु का है, ठीक है, सही जवाब ये हो जाएगा। अगला कि आत्मसम्मान की भावना को किस भावना के साथ जोड़ा जा सकता है? तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर हो जाएगा डी, उपरोक्त में से सभी के साथ जोड़ा जा सकता है, भावात्मक भावना के साथ हो, बोध की भावनात्मक के साथ हो, संवेगात्मक भावना के साथ हो, इसलिए सही जवाब डी होगा। आगमन विधि डॉट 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 कौन सी विधि है? तो ये जो विधि है ये ठीक है, ये उपरोक्त में से दोनों यानी कि खोज और अनुसंधान दोनों विधि है। आगमन विधि जो खोज भी है और अनुसंधान भी है, इसलिए सही जवाब सी नंबर होगा, उपरोक्त में से दोनों, ध्यान रखेंगे। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं।
तो डियर स्टूडेंट, अगला प्रश्न है कि जब प्रत्याशी यानी कि जो कैंडिडेट होता है, जब प्रत्याशी थोड़ा सहज होता है तो उससे किस प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं, ठीक है। कि जो भी कैंडिडेट होता है अगर वो नॉर्मल है तो उससे किस प्रकार के प्रश्न पूछे जाएंगे, ठीक है। मान लीजिए कोई इंटरव्यू देने गया तो उसकी पर्सनालिटी, उसकी क्वालिफिकेशन देखकर जो इंटरव्यूअर होगा यानी जो इंटरव्यू ले रहा होगा वो हिसाब से क्वेश्चन पूछेगा, ठीक है। तो सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, वो पूछेगा सूचनात्मक प्रश्न पूछेगा, ए नंबर सही जवाब होगा। अगला है कि एसएससी परीक्षाएं कितनी श्रेणी में आयोजित की जाती हैं, ठीक है। तो जो एसएससी परीक्षाएं होती हैं आप लोगों ने शायद दी होगी, नहीं तो देने वाले होंगे। तो एसएससी जो परीक्षाएं होती हैं ये आयोजित की जाती है दो श्रेणी में, कितने में, दो श्रेणी में, ए, ए नंबर सही जवाब होगा, यानी कि दो श्रेणी में की जाती है। अगला है कि स्टेनोग्राफर के पेपर की आयु कितनी होती है। अगर आप स्टेनोग्राफर जो आ, पोस्ट होती है, अगर आप ये फॉर्म फिल करना चाह रहे हैं तो उसकी आपकी क्राइटेरिया यानी कि उम्र की जो एज की क्राइटेरिया होती है कितनी होनी चाहिए, कितनी उम्र पे आप लोग फॉर्म फिल कर सकते हैं। तो सही जवाब इसका ऑप्शन हो जाएगा बी नंबर, 18 से 25 वर्ष के बीच की है तो आप ये फॉर्म फिल कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन कि बायोडाटा की मुख्य बातें कौन सी, यानी कि जो आपका बायोडाटा होता है जिसमें आपकी पूरी जानकारी लिखी होती है, नाम, पता, क्वालिफिकेशन। तो इस सब चीज़ों में आपकी शिक्षा एवं अनुभव होता है कि आपके पास क्वालिफिकेशन क्या है, एक्सपीरियंस क्या है, प्लस आपकी उपलब्धियां एवं रुचि, आपने क्या क्या अचीवमेंट किया और आपका इंटरेस्ट क्या है, प्लस आपका करेक्टर यानी कि चरित्र कैसा है। तो इन सभी चीज़ों के बारे में आपके बायोडाटा जो होता है उसमें जानकारी मिलती है, ठीक है। इसलिए इसका सही जवाब हो जाएगा उपरोक्त में से, क्योंकि ये सभी जानकारी इसमें मिलती हैं। अगला कि बायोडाटा के मुख्य भाग कौन से हैं इन ऑप्शनों में से, तो बायोडाटा के जो मुख्य भाग है इन ऑप्शनों में से ध्यान रखेंगे वो हैं उपरोक्त में से दोनों, यानी कि सरकारी पदों हेतु बायोडाटा प्लस प्राइवेट पदों हेतु बायोडाटा, यानी कि कुछ गवर्नमेंट की जो वैकेंसियाँ निकलती है उसके लिए कोई बायोडाटा आपका पूरा डिटेल होता है, आपकी क्वालिफिकेशन क्या है, शिक्षा क्या है, आपके पास इंटरेस्ट क्या है, क्या उपलब्धियाँ हैं। और फास इसी तरह प्राइवेट जो वैकेंसियाँ होती हैं, जो पद होते हैं उसमें भी बायोडाटा की जरूरत पड़ती है, उसमें कुछ अलग होता है। तो बायोडाटा मुख्यतः दो भागों में डिवाइड किए गए हैं, सरकारी पद और प्राइवेट पद, ठीक है। अगला प्रश्न है कि डॉट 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 अपनी शैक्षणिक योग्यता का पूरा ब्यौरा देना चाहिए किसमें। तो सिंपल सी बात है कि बायोडेटा में ही आपको अपनी शैक्षणिक qualification, high school, inter, BA जो भी कर रखी है उस पूरी जानकारी, कोई डिप्लोमा कर रखे है तो उसकी भी जानकारी इसमें दी जाती है, इसमें बायोडेटा में। अगला कि कवरिंग लेटर कितने पेज का होता है, तो कवरिंग जो लेटर होता है ध्यान से सुन लीजिएगा, ये पाँच पेज का होता है, बी नंबर सही जवाब होगा। अगला कि बायोडाटा होना चाहिए किस, मतलब कि पेपर का जो साइज होता है किस साइज में, तो ध्यान रखना है बायोडाटा जो होना चाहिए वो ए फोर सीट पर होना चाहिए। जब भी आप कोई फोटो कॉपी, आधार की फोटो कॉपी या फिर आपने मार्कशीट की, बैंक पासबुक की कोई भी अगर आप फोटो कॉपी जनसेवा केंद्र साइबर कैफे पे कराने जाते हैं, ठीक है, तो जो आपको फोटो कॉपी करके देता है ना वो ए फोर सीट, जब आप फोटो कॉपी किसी भी चीज़ की करा कर लेकर आते हैं तो वो आपको जो पेपर मिलता है ना इतना बड़ा जिसमें आपकी फोटो कॉपी होती है, वो जो साइज रहता है उस पेपर का उसको ही बोलते हैं ए फोर सीट का पेपर वही होता है, ठीक है। तो जो आपका बायोडेटा होना चाहिए वही ए फोर सीट पर होना चाहिए, ठीक है, ध्यान रखेंगे, इसीलिए ए नंबर सही जवाब होगा। तो आप जान गए होंगे कि जिसमें फोटो कॉपी होती है वो ए फोर सीट का पेपर होता है। अगला कि बायोडाटा यानी कि जो आपके डेटा होता है बायोडाटा, इसका फॉर्मेट रखना चाहिए कैसा? तो सिंपल सी बात, इसको स्पष्ट होना चाहिए आपका डेटा, सरल होना चाहिए, शुद्ध होना चाहिए, तो ये सभी क्वालिटियाँ होनी चाहिए, इसलिए सही जवाब इसका हो जाएगा उपरोक्त में से सभी। किसी भी बायोडाटा में स्पष्टता, शुद्धता और सरल होना चाहिए ताकि जो पढ़ना चाह रहा है या फिर जो पढ़ रहा है वो आसानी से समझ सके। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है कि अध्ययन की दृष्टि से व्यक्तिगत विभिन्नताओं का महत्व कौन सा है? तो दिए गए ऑप्शन में जो विभिन्न, ठीक है, विभिन्नताओं का जो महत्व है अध्ययन की दृष्टि से व्यक्तिगत का, वो है विद्यार्थियों की व्यक्तिगत शिक्षण व्यवस्था, व्यक्तिगत रुचियों के अनुसार गृह कार्य देना, विद्यार्थियों का समरूप समूह में वर्गीकरण। ये सभी चीज़ को ध्यान में रखते हुए अध्ययन की दृष्टि से व्यक्तिगत विभिन्नताओं का महत्व दिया जाता है इन सभी में, इसलिए सही जवाब डी होगा। अगला है कि वैयक्तिक, ठीक है, वैयक्तिक अंतरों का ज्ञान शिक्षकों की मदद किसमें करता है? तो ये जो मदद करता है, ध्यान रखेंगे, ये करता है आपका आ, सभी शिक्षार्थियों की व्यक्तिगत आवश्यकताओं का आकलन करने और उसके अनुरूप उन्हें पढ़ने में, इसलिए सही जवाब डी होगा। अगला है कि इंटरव्यू के प्रश्न किससे संबंधित होते हैं? जब आप कहीं पर नौकरी, गवर्नमेंट या प्राइवेट, जब कहीं नौकरी करने जाते हैं, जब कहीं फॉर्म फिल करते हैं प्राइवेट सेक्टर में, गवर्नमेंट में, तो सबसे पहले आपको इंटरव्यू देना पड़ता है। तो इंटरव्यू में क्या पूछा जाता है, किस प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं, ठीक है, तो ध्यान से सुन लीजिए आप लोग। इंटरव्यू में जो पूछे जाते हैं क्वेश्चन, वो आपके वर्तमान से संबंधित होते हैं, कैरियर के इतिहास से संबंधित होते हैं, प्लस फ्यूचर यानी कि भविष्य से संबंधित होते हैं। तो इंटरव्यू में सभी प्रकार के प्रश्न होते हैं जो जो इस इस ऑप्शन में दिए गए हैं, इसलिए सही जवाब डी होगा। अगला कि साक्षात्कार में प्रश्नों का जवाब निम्न प्रकार देंगे, मतलब साक्षात्कार में प्रश्नों का जवाब आप किस प्रकार देंगे, तो सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, आप नियुक्तकर्ता को विश्वस्त करके देंगे, प्लस भविष्य के लक्ष्य के बारे में देंगे, इसलिए सही जवाब सी होगा उपरोक्त में से दोनों। अगला कि व्यक्तियों का साक्षात्कार अच्छा या बुरा होने के पीछे के कारण क्या होते हैं, ठीक है, तो व्यक्तियों के साक्षात्कार बुरा या अच्छा होने के पीछे का जो कारण होता है, ध्यान रखेंगे, बहुत ही प्रमुख प्रश्न है, वो होता है व्यक्ति की चाल ढाल प्लस व्यक्ति के बोलने का तरीका, शिष्टाचारी एवं खुशमिजाज, ये सभी चीज़ें कारण होती हैं, इसलिए सही जवाब डी हो जाएगा उपरोक्त में से सभी। अगला कि साक्षात्कार के प्रश्न किस प्रकार के होते हैं, तो साक्षात्कार के जो प्रश्न होते हैं, ध्यान रखेंगे, वो होते हैं अनौपचारिक, ठीक है, किस प्रकार के होते हैं, अनौपचारिक होते हैं। एक साक्षात्कार के प्रश्न किस प्रकार के होते हैं, ठीक है, तो साक्षात्कार के जो प्रश्न होते हैं वो होते हैं सूचना पूरक होते हैं, सॉरी बाय मिस्टेक मैंने बोल दिया। साक्षात्कार के जो प्रश्न होते हैं वो सूचना पूरक होते हैं, अनौपचारिक प्रश्न होते हैं, तार्किक एवं विशिष्ट प्रश्न होते हैं, इसलिए सही जवाब डी हो जाएगा क्योंकि ये सभी प्रकार के साक्षात्कार में प्रश्न होते हैं। अगला प्रश्न ये कह रहा है कि साक्षात्कार की शुरुआत किन प्रश्नों से हुई है, कौन से प्रश्नों से शुरुआत इसकी हुई है, तो ध्यान रखेंगे जिन प्रश्नों से इसकी शुरुआत हुई है वो अनौपचारिक, ठीक है, प्रश्न है, इन्हीं से शुरुआत हुई, ध्यान रखेंगे। अगला कि अनौपचारिक प्रश्नों में किन बातों को पूछा जाता है, तो अनौपचारिक बातों में ठीक है, अनौपचारिक प्रश्नों में जिन बातों को पूछा जाता है, ठीक है, वो है कौन सा, वो ध्यान रखेंगे, वो है प्रत्याशी की शिक्षा, प्रत्याशी का नाम प्लस शहर व कॉलेज आदि का नाम पूछा जाता है औपचारिक प्रश्नों में। सही जवाब डी होगा उपरोक्त में से सभी, क्योंकि ये सभी प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं। अगला कि व्यक्तिगत विभिन्नताओं से संबंधित निम्न में से कौन सा कथन सही है? तो इनमें जो सही एक कथन है वो आपको बताना है, ठीक है। सही कथन इसमें से जो है वो ये है कि यदि विद्यार्थी या फिर विद्यार्थी, ठीक है, यदि विद्यार्थियों का बुद्धि स्तर समान है तब भी उपलब्धि में विभिन्नता हो सकती है। यही एक जो प्रश्न है सही है, हालाँकि इंपॉर्टेंट इतना नहीं है, कम उम्मीद है आने की। अगला प्रश्न है कि एक अध्यापक किसी भी समूह में समुदाय आधारित व्यक्तिगत विभिन्नताओं को समझ सकता है किसके आधार पर? तो वो समझ सकता है, ध्यान रखेंगे, भाषा एवं अभिव्यक्ति के आधार के अनुसार। सही जवाब सी होगा। अगला है क्वेश्चन की प्रजागति, सॉरी एक मिनट, हाँ, प्रजातिगत, ठीक है, प्रजातिगत व्यक्तिगत विभिन्नताओं को समझने में निम्न में से क्या मददगार साबित नहीं होता है इन ऑप्शनों में से, ठीक है। तो जो मददगार साबित नहीं होता है उसके बारे में बताना है। तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा, ध्यान रखेंगे, वो हो जाएगा बुद्धि, ठीक है, ये आपको मददगार साबित नहीं होता है, सही जवाब डी होगा। अगला है कि व्यक्तिगत विभिन्नता का क्या अर्थ है? तो वैयक्तिक विभिन्नता का जो मतलब होता है, जो अर्थ होता है वो होता है कोई दो व्यक्ति शारीरिक, मानसिक योग्यता और संवेगात्मक दशा में समान और एक जैसे नहीं होते हैं, ये ध्यान रखना। अगला कि यह कथन जो वैयक्तिक विभिन्नता के संदर्भ में सत्य नहीं है वो कौन सा है, ठीक है। जो एक सत्य नहीं है वो इसमें से ऑप्शन है डी नंबर की व्यक्ति विशेष ना तो कोटि और ना ही प्रकार में भिन्न होते हैं। व्यक्ति विशेष ना तो कोटि और ना ही प्रकार में भिन्न होते हैं, यही सही जवाब होगा। अगला क्वेश्चन है कि हम में से कुछ लोग कुछ जो लंबे हैं तथा कुछ जो छोटे हैं, कुछ जो गोरे हैं तथा कुछ जो काले हैं, कुछ लोग मजबूत हैं कुछ कमज़ोर हैं, ये कथन किस स्थापित सिद्धांत पर आधारित है? तो जान लीजिएगा ये जो आधारित है वो आधारित है व्यक्तिगत विभिन्नता पर। सही जवाब इसका हो जाएगा, आ, एक मिनट एक मिनट फिर से पढ़ते क्वेश्चन। तो ये होगा लाभकारी है इस पे, ठीक है, व्यक्त करता है इस पे कि लाभकारी है क्योंकि ये विद्यार्थियों की संज्ञानात्मक संरचना को खोजने में अध्यापकों को प्रवृत्त करते हैं, यही सही जवाब होगा। अगला कि किसी वस्तु का अपेक्षाकृत अस्थायी मूल्यांकन है इन ऑप्शनों में से कौन सा? तो किसी वस्तु या अपेक्षाकृत अस्थायी मूल्यांकन जो है वो है अभिवृत्ति, सही जवाब इसका डी होगा, ध्यान रखेंगे। अगला कि प्राथमिक कक्षा में सकारात्मक वातावरण निर्मित करने के लिए एक शिक्षक को ध्यान रखना है, शिक्षक को क्या करना चाहिए? तो विभेद करना नहीं चाहिए और प्रत्येक बच्चे के लिए समान लक्ष्य सुनिश्चित करने चाहिए, सही जवाब डी होगा। अगला कि वैयक्तिक विभिन्नता के मिलने के संबंध में एक अध्यापक की भूमिका क्या होनी चाहिए? तो एक अध्यापक की जो भूमिका होनी चाहिए वो ये होनी चाहिए कि व्यक्ति के दृष्टिकोण, अभिरुचि और योग्यता को जानने का प्रयास प्लस व्यक्ति आधारित पाठ्यक्रमों को उनकी आवश्यकता के अनुसार जानने की कोशिश। इसलिए सही जवाब सी होगा, उपयुक्त में से दोनों सही हैं, इसलिए सही जवाब सी होगा। अगला कि विद्यार्थियों की अभिवृत्तियों में परिवर्तन के लिए इनमें से किस विधि का प्रयोग अध्यापकों को नहीं करना चाहिए? तो सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, दबाव से किसी बात या विचार के लिए राजी करना, ये नहीं करना चाहिए स्टूडेंट मतलब कि किसी भी टीचर को बच्चों के साथ। अगला कि अभिवृत्ति क्या है? तो जो अभिवृत्ति है, ध्यान रखेंगे, एक भावनात्मक प्रवृत्ति जो अनुभव के द्वारा संगठित होकर किसी मनोवैज्ञानिक वस्तु के प्रति पसंदगी या नापसंदगी के रूप में प्रतिक्रिया करती है, उसको अभिवृत्ति बोलते हैं, ठीक है। तो यही सही जवाब होगा ए नंबर। ओके, तो इसी तरह के अन्य भी बहुत सारे क्वेश्चन इसमें इंक्लूडेड हैं। करीब करीब मैं आपको बताऊं तो डेढ़ से दो सौ क्वेश्चन, मतलब कि सौ क्वेश्चन तो मैं आपको बता ही चुका हूं, ठीक है, सौ से भी ज़्यादा, सौ के करीब, हाँ सौ क्वेश्चन मैं आपको बता ही चुका हूँ। और इस पीडीएफ में करीब करीब सौ और भी क्वेश्चन है, यानी कि दो सौ ढाई सौ क्वेश्चन है करीब करीब, ठीक है। अगर आपको ये दो ढाई सौ क्वेश्चन पीडीएफ के सहित चाहिए विथ आंसर, तो टेलीग्राम व्हाट्सअप से ज्वाइन हो जाइए और WhatsApp Group से ज्वाइन होने के बाद आप हमें पर्सनल मैसेज कर दीजिएगा कि सर हमें B six semester communication skill and personality development यानी co-curricular सब्जेक्ट की जो महासंग्राम पीडीएफ है ढाई सौ क्वेश्चन वाली, वो सेंड कर दीजिएगा, तो हम आपको सेंड कर देंगे। तो आप लोग अपनी तैयारी और भी ज़बरदस्त कर लीजिएगा। और जो मैं ट्रिक और टिप्स बताने वाला था तो ध्यान से सुन लीजिएगा। जैसे कि एग्जाम्पल के रूप में ये क्वेश्चन है कि बच्चों के भाषाई विकास के लिए क्या ज़रूरी है, तो आपको इसका उत्तर नहीं मालूम है, ठीक है। तो सिंपल सा आपको करना यही है कि डी वाला सिलेक्ट कर देना। तो इसी तरह आपकी परीक्षा में सौ क्वेश्चन आएंगे, जिन जिन प्रश्नों का उत्तर मालूम है, सौ क्वेश्चन में दस पाँच क्वेश्चन तो ऐसे होंगे जिनका उत्तर तो मालूम ही मालूम होगा, अगर आप ना भी पढ़ाई करके जा रहे हैं तब भी, ठीक है। और पढ़ाई करके जा रहे हैं तो करीब बीस पच्चीस क्वेश्चनों का आंसर तो आपको मालूम ही होगा सौ क्वेश्चन में से, तो उनका उत्तर दे दीजिएगा। उसके बाद आपको जितने भी क्वेश्चन में इस तरह का ऑप्शन दिखेगा, उपयुक्त में से सभी, इनमें से सभी, इनमें से कोई नहीं, जितने भी क्वेश्चन में ये वाला लास्ट में ऑप्शन दिखेगा आपको यही सिलेक्ट कर देना, क्योंकि ज़्यादातर यही क्वेश्चन सही होता है। तो ये आप लोग बहुत ज़बरदस्त ट्रिक है, ये अपना लीजिए। और आप थोड़ा जगह आप परीक्षाएं को पंद्रह बीस मिनट रह जाएंगे तो थोड़ा वेट कर लीजिएगा। कभी-कभी कॉलेजों की तरफ से मदद कर दी जाती है आप लोगों की, तो आप वो भी ट्रिक अपना सकते हैं, इंतज़ार भी कर सकते हैं। बाकी ये पीडीएफ आपको मिलेगी व्हाट्सएप टेलीग्राम पे। और आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं एक और नए वीडियो में। जय हिंद।